नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम 2020 के सभी पुरस्कार व सम्मानों के बारे में बात बात करेंगे। इस वीडियो में जितने भी इम्पॉर्टेंट पुरस्कार और सम्मान बन सकते थे 2020 के, उन सभी को एक ही वीडियो में सम्मिलित किया गया है। अगर आपके एग्जाम में पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो इस वीडियो से बाहर नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में हमने जितने भी इम्पॉर्टेंट जितने भी इम्पॉर्टेंट पुरस्कार और सम्मान आपके एग्जाम के लिए बन सकते थे उन सभी को हमने इस वीडियो में सम्मिलित किया है। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद जो है पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड जितने भी प्रश्न होंगे उनको आप आसानी से अपने आने आगे आने वाले एग्जाम में सॉल्व कर लेंगे। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किन दो खिलाड़ियों को खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए बीजू पटनायक खेल पुरस्कार प्रदान किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जो 2020 के लिए बीजू पटनायक खेल पुरस्कार है यह दिया गया है जयंती बेहरा और दीप ग्रेस इक्का को। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा जयंती बेहरा और दीप ग्रेस इक्का, यानी ऑप्शन बी। अगला प्रश्न हमारा है, भारत सरकार की निम्नलिखित में से किस नवरत्न कंपनी को स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार 2019 किसको दिया गया है? तो यह कंपनी है Neyveli lignite corporation India limited. तो राइट आंसर आपका हो जाएगा Neyveli lignite corporation India limited. अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2019 के उनतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जो है 2019 का जो उनतीसवां सरस्वती सम्मान है यह किसको दिया जाएगा? तो वासुदेव मोही को, यानी राइट आंसर आपका हो जाएगा वासुदेव मोही को जो है उनतीसवां सरस्वती सम्मान दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो 2019 के लिए उनतीसवां सरस्वती सम्मान है इसके लिए जो नामकरण यह किया गया है हिंदी साहित्यकार वासुदेव मोही का। तो इनका नाम आप याद देखिएगा, ये हिंदी साहित्यकार हैं वासुदेव मोही, इनको उनतीसवां सरस्वती सम्मान दिया जाएगा। इनकी कहानी संग्रह कौन सी है? चेक बुक के लिए। तो इनका कहानी संग्रह भी आपको याद रखना है। तथा इनका जो कहानी संग्रह चेक बुक है जिसके लिए इनको यह पुरस्कार दिया जाएगा, इसका प्रकाशन वर्ष 2012 में हुआ था। वहीं अगर हम 28वें सरस्वती सरस्वती सम्मान की बात करें तो जो 2018 के लिए 28वां सरस्वती सम्मान था यह प्रसिद्ध तेलुगु कवि डॉक्टर के शिवा रेड्डी को प्रदान किया गया था। उनका एक काव्य संग्रह पक्की ओती गिलिती के लिए, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा प्रतिवर्ष यह जो सरस्वती सम्मान है यह के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है तथा इसकी जो शुरुआत है यह उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। तो यह फैक्ट भी आप याद रखिएगा।
हाल ही में साहित्य अकादमी ने 23 भाषाओं में वार्षिक साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा की है। तो आपको बताना है किसे अंग्रेजी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया है, आपको उनका नाम बताना है। तो अंग्रेजी भाषा में किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा? तो इनका नाम है शशि थरूर, यानी ऑप्शन जो सी है इसका बिल्कुल सही है। शशि थरूर को जो है अंग्रेजी भाषा के लिए जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो केंद्रीय, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री और लेखक हैं शशि थरूर, इनको इनका जो ग्रंथ है, इनका जो पुस्त-, इनकी जो पुस्तक है एन एरा ऑफ डार्कनेस, इनकी पुस्तक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो एन एरा ऑफ डार्कनेस के लिए इनको जो है अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा। तो इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट शशि थरूर, इनकी पुस्तक है एन एरा ऑफ डार्कनेस, इसी के लिए इनको जो है अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाएगा। वहीं अगर हम हिंदी भाषा की बात करें तो हिंदी भाषा के लिए जो साहित्य अकादमी पुरस्कार यह दिया जाएगा नंद किशोर आचार्य को उनके कहानी संग्रह छिलते हुए अपने को। तो ये दोनों आपको याद रखना है, हिंदी के लिए किसको दिया जाएगा साहित्य अकादमी पुरस्कार और अंग्रेजी के लिए किसको दिया जाएगा, दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला है किसे स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज 2020 प्रदान किया जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है। तो स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज 2020 किसको दिया जाएगा? तो इनका नाम है हिरोकी मात्सुहाशी और टाकुमा मियाकी, ये दोनों लोग हैं जिनको जो है 2020 के लिए जो है स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज दिया जाएगा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है किसे वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित इंटरनेशनल बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया? आपको बताना है 2020 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज है यह किसको दिया गया है। तो 2020 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज है यह दिया गया है मारिके लुकास रिजनेवेल्ड को। इनकी रचना है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग के लिए जो है, द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग के लिए जो है मारिके लुकास रिजनेवेल्ड को जो है इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं वर्ष जो है 2020 के लिए जो है इनका नाम है, क्या नाम है इनका? तो इनका नाम आप याद रखिएगा मारिके लुकास रिजनेवेल्ड को जो है इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया जाएगा। यह पुरस्कार पाने वाली अब तक की सबसे कम उम्र की लेखिका भी बन गई हैं तथा इनकी पुस्तक का नाम है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग, इसी के लिए इनको 2020 का जो है इंटरनेशनल बुकर प्राइज सम्मान दिया गया। वहीं 2019 की अगर हम बात करें तो 2019 का जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज था यह किसको दिया गया था? तो ओमान की लेखिका थी जोखा अलथी, इनकी रचना थी सेलेस्टियल बॉडीज के लिए जो है जोखा अलथी को 2019 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है 2020 में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय राष्ट्रीय पुरस्कार घोषित किया गया। आपको बताना है कि इस वर्ष यानी 2020 के लिए लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा।
तो जो लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरस्कार है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा यह दिया जाएगा प्रोफेसर अशोक साहनी को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा प्रोफेसर अशोक साहनी। अगला प्रश्न हमारा है, जुलाई 2020 को किसने किसे पहला मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की? आपको बताना है कि पहला मानवता के लिए जो गुलबेंकियन पुरस्कार यह किसको दिया जाएगा। तो जो पहला मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार यह दिया जाएगा ग्रेटा थनबर्ग को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ग्रेटा थनबर्ग। अगला प्रश्न हमारा है, जुलाई 2020 में भारत की पहली सौर संचालित सौर ऊर्जा संचालित नौका ने इलेक्ट्रिक बोट्स और बोटिंग में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गुस्टाव ट्रवे अवार्ड जीता। तो इस नौका का आपको बताना है जिसको, जिसे गुस्ताव ट्रवे अवार्ड दिया गया है। तो इस नौका का नाम है आदित्य। यह पूरी तरह से सौर ऊर्जा संचालित नौका है जिसको गुस्ताव ट्रवे अवार्ड दिया गया। तो इस नौका का नाम आप याद रखिएगा आदित्य, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। आपको बताना है किसे यूनाइटेड नेशन नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। तो यूनाइटेड नेशन नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 किसको दिया जाएगा? तो इनका नाम है मोरिसना काएट और मारियाना वादिनाइसिस। ये दो लोग हैं जिनको 2020 का जो है यूनाइटेड नेशन नेल्सन मंडेला पुरस्कार दिया जाएगा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न हमारा है, जुलाई 2020 the committee to protect journalist ने चार पत्रकारों को वर्ष 2020 के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित करने की घोषणा की है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पत्रकार नहीं है जिसको यह पुरस्कार दिया, मतलब इनमें से कौन सा पत्रकार है जिसको यह पुरस्कार दिया जाएगा। इन चार पत्रकारों का नाम बताना है। तो इन ये जो चारों पत्रकार कौन कौन से उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। तो ये चारों पत्रकार आपको मिलेंगे साई उदुल आलम बांग्लादेश के, मोहम्मद मोइसिद ईरान के, स्वेतलाना प्रोकोपाइवा और दापो ओलोरुन योमी नाइजीरिया के। ये चारों पत्रकार हैं जिनको अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न हमारा है, किसे US Indian business council council यानी कि यूएसआईबीसी ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020 दिया गया है? तो यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल यानी कि यूएसआईबीसी ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020 किसको दिया जाएगा? तो ये दो व्यक्ति हैं, इनका नाम है एन चंद्रशेखरन और जिम टाइक्लेट। इन दोनों को जो है यूएसआईबीसी ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया जाएगा। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जुलाई 2020 में किसे infra business leader of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जुलाई 2020 में किसे infra business leader of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है वेद प्रकाश डुडेजा, यानी ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, 2020 में मोहन बागान फुटबॉल क्लब की स्थापना दिवस के अवसर पर किस पूर्व भारतीय हॉकी खिलाड़ी को Mohun Bagan life time achievement award से सम्मानित किया गया? आपको बताना है इस खिलाड़ी का नाम।
तो जो Mohun Bagan life time achievement award है यह किसको दिया गया है? तो पूर्व भारतीय हॉकी खिलाड़ी हैं अशोक कुमार, इन्हीं को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा अशोक कुमार। अगला प्रश्न हमारा है, जुलाई 2020 को प्रदत्त क्रिकेट साउथ अफ्रीका Awards 2020 में किसे दूसरी बार दक्षिण अफ्रीका का पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है? तो दूसरी बार दक्षिण अफ्रीका का पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है क्विंटन डी कॉक को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा क्विंटन डी कॉक। अगला प्रश्न है, हाल ही में सार्वजनिक क्षेत्र के किस उपक्रम को प्रतिष्ठित C I I I T I T C sustainability पुरस्कार 2019 दिया गया है? तो जो C I I I T C sustainability पुरस्कार यह दिया गया एन टी पी सी लिमिटेड को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा एन टी पी सी लिमिटेड को जो है आई आई मतलब C I C I C I I I T C sustainability पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल के दो शख्सियत शख्सियत जिनका नाम है सिद्धार्थ मुखर्जी और प्रोफेसर राज चेट्टी को किस देश ने वर्ष 2020 के महान प्रवासी सम्मान से सम्मानित किया है? आपको बताना है कि वह कौन सा देश है जिसने दो भारतीय मूल के व्यक्तियों को, जिनका नाम है सिद्धार्थ मुखर्जी और प्रोफेसर राज को जो है महान प्रवासी सम्मान से सम्मानित किया है। तो यह देश है अमेरिका। राइट आंसर आपको हो जाएगा अमेरिका के द्वारा जो है सिद्धार्थ मुखर्जी और प्रोफेसर राज चेट्टी को जो है महान प्रवासी सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के पंचायती राज विभाग ने ई पंचायत पुरस्कार जीता है? तो यह पंचायती राज विभाग है आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश के पंचायती राज विभाग को जो है ई पंचायत पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में बीसवें वार्षिक बीईटी अवार्ड समारोह का आयोजन वर्चुअल रूप से किया गया। तो आपको बताना है कि इस बीईटी अवार्ड समारोह में किसे ह्यूमैनिटेरियन, ह्यूमैनिटेरियन मतलब आपको हो जाएगा मानवतावादी अवार्ड, मानवतावादी पुरस्कार किसको दिया गया है आपको बताना है बीईटी अवार्ड समारोह में। तो पॉप स्टार बेयांसे इसका राइट आंसर हो जाएगा, पॉप स्टार बेयांसे। अगला प्रश्न हमारा है, किसे गांधी पीस फाउंडेशन नेपाल के द्वारा गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो गांधी पीस फाउंडेशन नेपाल के द्वारा जो है गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 किसको दिया जाएगा? तो डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी को। अगला प्रश्न है, 2020 में किसे जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो जर्मन बुक ट्रेड के लिए जो शांति पुरस्कार यह किसको दिया जाएगा? तो इनका नाम है, इकोनॉमिस्ट है, अर्थशास्त्री हैं अमर्त्य सेन। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा अमर्त्य सेन। अगला प्रश्न है, 2020 में किस भारतीय संगीतकार को medal of the order of Australia पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है?
तो भारतीय सिंगर का नाम है शोभा शेखर। इन्हीं को 2020 के लिए जो है medal of the order of Australia पुरस्कार दिया जाएगा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए शोभा शेखर। अगला प्रश्न है, किसे वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो इनका नाम है डॉक्टर रतन लाल। इन्हीं को जो है 2020 का प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार दिया जाएगा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डॉक्टर रतन लाल। अगला प्रश्न है, 2020 में किसे E Y world entrepreneur of the year 2020 खिताब के लिए चुना गया है? तो E Y world entrepreneur of the year 2020 खिताब किसको दिया जाएगा? तो बायोकॉन की मालकिन है, इनका नाम है किरण मजूमदार शाह। तो राइट आंसर आप जाएगा, आपका हो जाएगा ऑप्शन सी किरण मजूमदार शाह को जो है E Y world entrepreneur of the year 2020 का खिताब दिया जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस भारतीय को नासा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है रंजीत कुमार। इन्हीं को जो है नासा के विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। तो राइट आंसर आपका हो जाए, आपका हो जाएगा रंजीत कुमार। अगला प्रश्न है, किस भारतीय को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार किसको दिया जाएगा? तो जावेद अख्तर। राइट आंसर आपका हो जाएगा जावेद अख्तर को। अगला प्रश्न है, 2020 में किस भारतीय लेखिका को एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो भारतीय लेखिका का नाम है कृतिका पांडे। इनको जो है एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। इनकी लघु कथा का क्या नाम है? The great Indian, the great Indian tea and snakes के लिए। किसके लिए? तो the great Indian tea and snakes के लिए जो है इनको राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार दिया जाएगा। इनका नाम है कृतिका पांडे। अगला प्रश्न है, किस भारतीय महिला सैन्य अधिकारी को वर्ष 2019 के United Nation military gender advocate of the year award प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो महिला सैन्य अधिकारी का नाम है मेजर सुमन गवानी। इन्हीं को जो है वर्ष 2019 के लिए United Nation military gender advocate of the year award दिया जाएगा। तो इनका नाम है मेजर सुमन गवानी। अगला प्रश्न है, किस भारतीय पत्रकार को मीडिया में मानव अधिकारों और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए उत्कृष्ट प्रतिबद्धता दिखाने के लिए Deutsche Welle freedom of speech award 2020 के लिए चुना गया है? तो Deutsche Welle freedom of speech award किसको दिया जाएगा? तो इनका नाम है सिद्धार्थ वरदराजन। राइट आंसर आपका हो जाएगा सिद्धार्थ वरदराजन। अगला प्रश्न है, कौन भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्हें फेड कप हार्ट अवार्ड 2020 दिया गया है? तो फेड कप हार्ट अवार्ड 2020 दिया गया है सानिया मिर्जा को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सानिया मिर्जा। अगला प्रश्न आपका है, किसे वर्ष 2020 के young career award in nano science and technology से सम्मानित किया गया है? तो young career award in nano science and technology से सम्मानित किया गया प्रोफेसर सौरभ लोढ़ा को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा प्रोफेसर सौरभ लोढ़ा। अगला प्रश्न आपका है, वर्ष 2020 के लिए मार्कस वालनबर्ग पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो वर्ष 2020 के लिए जो मार्कस वालनबर्ग पुरस्कार है यह तीन लोगों को दिया जाएगा, Joseph J Landsberg, Richard H Waring और Nicholas P Cupps. Right answer आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, मई 2020 को किस, मतलब मई 2020 जो है किसे वर्ष 2020 के लिए जो पुलित्जर पुरस्कारों की, मतलब पुलित्जर पुरस्कारों में आलोचना की श्रेणी में जो है उनको पुलित्जर पुरस्कार दिया गया। सिंपली आपसे पूछा जा रहा है कि मई 2020 में जो है पुलित्जर पुरस्कारों की घोषणा की गई है, तो जब पुलित्जर पुरस्कारों की घोषणा की गई तो आपको बताना उस व्यक्ति का नाम जिसको आलोचना की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है। तो आलोचना की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार किसको दिया गया है? तो इनका नाम है क्रिस्टोफर नाइट। राइट आंसर आपका हो जाएगा क्रिस्टोफर नाइट। नाइट को जो है आलोचना की श्रेणी में यानी कि क्रिटिक्स की श्रेणी में जो है पुलित्जर पुरस्कार दिया गया 2020 का। अगला है UNESCO Guillermo Cano Cano world press freedom award किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो बहुत ही प्रतिष्ठित यह सम्मान है UNESCO Guillermo Cano press freedom award, यह दिया जाएगा कोलंबिया की जीनेत बडोया लीमा को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा जीनेत बडोया लीमा। अगला प्रश्न आपका है, किस भारतीय कंपनी ने सामाजिक नवाचार के लिए एडिसन अवार्ड जीता है? तो एडिसन अवार्ड किसको दिया गया है? तो टाटा पावर। राइट आंसर आपका हो जाएगा टाटा पावर को एडिसन अवार्ड दिया गया है। आपको बताना है हाल ही में हीरो टू एनिमल्स अवार्ड 2020 से किसको सम्मानित किया गया है? तो पशुओं के अधिकारों के लिए लड़ने के लिए जो है, पशुओं के अधिकारों के लिए काम इन्होंने बहुत ज़्यादा किया था, इनका नाम है नवीन पटनायक। तो पशुओं के अधिकारों के लिए काम करने के कारण जो है नवीन पटनायक को पेटा के द्वारा, पेटा इंडिया के द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड दिया गया। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नवीन पटनायक। अगला प्रश्न आपका है, किसे सिनेमा के जरिए विश्व पर्यटन में दिए गए उत्कृष्ट योगदान के लिए I I F T C, I I F T C tourism impact award से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है जोया अख्तर। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा जोया अख्तर को जो है I I F T C tourism impact award से सम्मानित किया गया है। उनतीसवां जो है जी डी बिरला पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो जो उनतीसवां जी डी बिरला पुरस्कार है यह दिया गया है किसको? तो इनका नाम है प्रोफेसर रूप मलिक। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा प्रोफेसर रूप मलिक को जो है उनतीसवां जी डी बिरला पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, BBC Indian sports women of the year award 2019 किसे प्रदान किया गया है?
तो इनका नाम है पीवी सिंधु। इन्हीं को जो है BBC Indian sports woman of the year award 2019 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न हमारा है, Fateh Singh Rathore wild life warrior award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह अवार्ड दिया गया है रितेश हिरोठिया को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा रितेश हिरोठिया को जो है Fateh Singh Rathore wild life warrior award 2020 दिया गया है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है कि आपको बताना है कि मार्च 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा 2019 के लिए 15 महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किया गया। तो आपको बताना है कि यह जो नारी शक्ति पुरस्कार है किस वर्ष से दिए जा रहे हैं? तो वर्ष 1999 से ही नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किए जा रहे हैं। अगला प्रश्न हमारा है, मार्च 2020 को प्रतिष्ठित प्रिज, प्रिज, प्रिजकर आर्किटेक्चर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो प्रिजकर आर्किटेक्चर जो पुरस्कार है यह प्रदान किया गया किसको? तो यावोन फारेल और सैली मैक नामारा को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, India foundation and Indic academy के सहयोग से स्वराज्य अवार्ड 2020 प्रदान किया गया है। तो आपको बताना है कि इस स्वराज्य अवार्ड 2020 के तहत जो है किसे doctor Shyama Prasad Mukherjee award for politics प्रदान किया गया? तो doctor Shyama Prasad Mukherjee award for politics प्रदान किया गया है सर्वानंद सोनोवाल को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सर्वानंद सोनोवाल। अगला प्रश्न आपका है, E S P N India awards 2020 के अंतर्गत किसे sports person of the female चुना, मतलब sports person of the year female category में चुना गया है? तो इनका नाम है अगेन पीवी सिंधु। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, Dada Saheb Phalke international film festival award समारोह का जो आयोजन मुंबई में किया गया था, इस अवार्ड समारोह में सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अभिनेता का पुरस्कार किसको दिया गया? तो Dada Saheb Phalke international film award समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब दिया गया ऋतिक रोशन को। इनकी फिल्म किसके लिए? तो सुपर थर्टी तथा सुपर थर्टी को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब भी दिया गया इस Dada Saheb international film festival में। डैन डेविड प्राइज 2020 किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो जो डैन डेविड प्राइज 2020 है यह किसको दिया जाएगा? तो प्रोफेसर गीता सेन को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा प्रोफेसर गीता सेन। अगला प्रश्न है, वर्ष 2018 का जो राष्ट्रीय कालिदास सम्मान है किसे दिया जाएगा? तो 2018 के लिए जो राष्ट्रीय कालिदास सम्मान यह दिया जाएगा उषा शर्मा को। तो इसे आप याद रखिएगा, उषा शर्मा को 2018 के लिए राष्ट्रीय कालिदास पुरस्कार दिया जाएगा। वहीं जतिन शर्मा, जतिन गोस्वामी को 2017 के लिए जो है कालिदास पुरस्कार दिया गया था। तो दोनों आपको याद रखना है, 2017 के लिए जो कालिदास पुरस्कार यह दिया गया था जतिन गोस्वामी को, और 2018 के लिए दिया जाएगा उषा शर्मा को। अगला प्रश्न हमारा है, 2020 को मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वर्ष 2018 का जो किशोर सम, कुमार सम्मान है यह किसे प्रदान किया गया? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वर्ष 2018 के लिए जो किशोर कुमार सम्मान है यह प्रदान किया गया वहीदा रहमान को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा वहीदा रहमान। अगला प्रश्न है, जो वर्ष 2020 के लिए टाइलर पुरस्कार है यह किसको दिया जाएगा? तो जो प्रतिष्ठित टाइलर पुरस्कार है 2020 के लिए दिया जाएगा पवन सुखदेव और डॉक्टर ग्रेचेन सी डेली को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पवन सुखदेव और डॉक्टर ग्रेचेन सी डेली। अगला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड की जो हाल ही में घोषणा की गई है, इसके तहत जो 2018 का लता मंगेशकर अवार्ड है यह किसको दिया जाएगा? तो 2018 के लिए जो राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार यह दिया जाएगा कुलदीप सिंह को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कुलदीप सिंह। अगला प्रश्न है, रामनाथ कोविंद के द्वारा जो है किसे व्यक्तिगत श्रेणी में लेप्रोसी के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो व्यक्तिगत श्रेणी में लेप्रेसी के लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार दिया गया डॉक्टर एन एस धर्मशक्तु को। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डॉक्टर एन एस धर्मशक्तु। आपको बताना है कि जो इस वर्ष के बानवेवें ऑस्कर पुरस्कार दिए गए हैं, इन ऑस्कर पुरस्कार में जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब किसको दिया गया है? तो बानवेवें ऑस्कर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुनी गई है पैरासाइट। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पैरासाइट। यहाँ पे मैंने पूरा अपलोड किया हुआ है 2020 का जो राष्ट्रीय मतलब वार्षिक अकादमी पुरस्कार है, जिसको हम ऑस्कर पुरस्कार के नाम से जानते हैं, इसमें किसको किसको क्या क्या खिताब दिया गया है ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप याद, याद रखिए कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब दिया गया पैरासाइट को। पैरासाइट के निर्देशक हैं बॉन्ग जोन जून हू तथा बॉन्ग जॉन हुन को बेस्ट डायरेक्टर का खिताब भी दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की अगर हम बात करें तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता खिताब दिया गया जोकिन फोनिक्स को मूवी जोकर के लिए। अंतर्राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का खिताब दिया गया पैरासाइट मूवी को, अगेन दक्षिण कोरिया की ये मूवी थी। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री चुनी गई हैं रेनी जेलवेगर फिल्म जूडी के लिए। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता चुने गए हैं Brad Pitt film Once Upon a Time Hollywood के लिए। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने गए हैं बोंग जून हो फिल्म पैरासाइट के लिए, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा बानवेवें ऑस्कर पुरस्कार हेतु जोकर के लिए जो है टोटल ग्यारह श्रेणियों में नामांकित किया गया था जोकर को, तथा फिल्म जो पैरासाइट है इसको सर्वाधिक चार पुरस्कार दिए गए। इसके बाद अगला अवार्ड देख लेते हैं पद्मश्री पुरस्कार, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो पद्मश्री पुरस्कार 2019 के लिए जो पद्मश्री पुरस्कारों की घोषणा की गई है, टोटल 141 लोगों को जो है पद्मश्री पुरस्कार इस वर्ष दिए गए हैं। इसमें से सात पद्म विभूषण पुरस्कार दिए गए, इसमें से 16 पद्म भूषण और 118 पद्मश्री पुरस्कार दिए गए। तो इन्हें भी आप याद रखिएगा। 2019 के लिए जो पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई, इसमें जो है सात पद्म विभूषण पुरस्कार दिए गए, टोटल 16 पद्म भूषण और 118 पद्मश्री, कुल मिला के एक सौ अट्ठारह, एक सौ इकतालीस पद्म पुरस्कार दिए गए। तो टोटल कितने दिए गए? एक सौ इकतालीस हो गए। इसमें से कितना कितना किसको दिया गया? तो सात पद्म विभूषण दिया गया, सोलह पद्म भूषण दिया गया और एक सौ अठारह पद्मश्री दिया गया। वहीं अगर हम पद्म विभूषण पुरस्कारों की बात करें तो पद्म विभूषण पुरस्कारों में चार लोगों को जो है मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया। इसमें से कौन कौन है? तो जॉर्ज फर्नांडिस को मरणोपरांत दिया गया, उसके बाद अरुण जेटली को मरणोपरांत दिया गया, उसके बाद सुषमा स्वराज को मरणोपरांत दिया गया और श्री विश्वतीर्थ स्वामी श्री श्री पजवरा अधोक्षजा मठ उडुपी को जो है मरणोपरांत दिया गया। इसके अलावा अनिरुद्ध जगन्नाथ को यह पुरस्कार दिया गया, मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री। उसके बाद एमसी मैरी कॉम को दिया गया। उसके बाद छन्नू लाल मिश्रा को कला के क्षेत्र में, ये उत्तर प्रदेश के हैं, इनको पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके बाद हम बात करेंगे पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड वितरण समारोह की। तो जो पैंसठवां 2020 का फिल्म फेयर अवार्ड हुआ था, यह हुआ था गुवाहाटी आसाम में। इसमें जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब दिया गया गली बॉय को, इसकी निर्देशिका थी जोया अख्तर। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब दिया क्रिटिक्स के क्षेत्र में आर्टिकल 15 को, जिसके निर्देशक थे अनुभव सिन्हा, और सोन चिरैया को, जिसके निर्देशक थे अभिषेक चौबे। इसमें जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता खिताब दिया गया रणवीर सिंह को फिल्म गली बॉय के लिए। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब दिया गया आलिया भट्ट को फिल्म गली बॉय के लिए। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेता खिताब दिया गया क्रिटिक्स के क्षेत्र में आयुष्मान खुराना को फिल्म आर्टिकल 15 के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री चुने गए क्रिटिक्स के क्षेत्र में भूमि पेडनेकर और तापसी पन्नू फिल्म सांड की आग के लिए। तथा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का खिताब दिया गया जोया अख्तर को फिल्म गली बॉय के लिए। तो ये सभी पुरस्कार भी आपके दिमाग में होने चाहिए। इसके बाद लास्ट है, हम लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड की बात बात करेंगे। तो जो लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड, इसमें से एक ही इंपॉर्टेंट आपके लिए है, यह है पहला जो मैंने लिखा हुआ है। इसमें जो है sports man of the year पुरस्कार दो लोगों को दिया गया संयुक्त रूप से। एक तो हो गया लियोनेल मेसी फुटबॉलर है और ये अर्जेंटीना के हैं, और इसके साथ ही जो फार्मूला वन के ड्राइवर हैं लुइस हैमिल्टन, इनको इन दोनों को संयुक्त रूप से जो है sports man of the year पुरस्कार दिया गया लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड में। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट है ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरस्कार। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में आइए देख लेते हैं किसको किसको क्या दिया गया। तो पुरुष एकल का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने, सर्बिया किए हैं। उसके बाद महिला एकल का खिताब जीता विजेता सोफिया केनी ने, इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता। उसके बाद आप पुरुष युगल भी देख लीजिएगा और महिला युगल का खिताब किसको किसको दिया गया इसे भी आप देख लीजिएगा। ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट अवार्ड बन सकते हैं 2020 को हमने एक ही वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.